Welcome to Vivekanand coaching channel. मैं गोकुल कुमार आप सभी को अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का जो वीडियो है वो फिजिक्स का ही वीडियोस हैं, खास करके polytechnic एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद वीडियोस हैं, तो इसीलिए अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दें इस वीडियोस को। तो मैं ये इस टॉपिक लेकर के आया हूँ, फिजिक्स का ही मैं करवा रहा था, तो फिजिक्स से ही रिलेटेड एक टॉपिक लेके आया हूँ जिसका नाम है सरल लोलक, लोलक, ठीक है, एवं प्रत्यानयन बल, ठीक है। इंग्लिश में इसको हम कहते हैं simple pendulum and restoring force. Clear हो गया? यानी सरल लोलक क्या होता है और प्रत्यानयन बल क्या है। यहाँ से एक क्वेश्चन फिक्स है आपके, ये जो एंट्रेंस होगा उसमें फिक्स है, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आपका रहेगा ही। तो हम सबसे पहले यहाँ पे ये समझेंगे कि आवर्तकाल क्या होता है। पहला पॉइंट, पहले हम थ्योरी को एक्सप्लेनेशन कर देते हैं, उसके बाद आपको फार्मूला बेस्ड जो क्वेश्चंस यहाँ से जो पूछा जाता है उस न्यूमेरिकल को भी हम चर्चा कर लेंगे इस वीडियोस में। तो इसमें जो सबसे पहले हम समझेंगे कि ये सरल लोलक क्या होता है, ठीक है, मतलब आवर्तकाल क्या होता है, आवर्तकाल ये क्या होता है, या इसी को हम कहते हैं दोलन काल, दोलन काल कहते हैं। इंग्लिश में इसको हम टाइम पीरियड कहते हैं, टाइम पीरियड या पीरियोडिक टाइम क्या होता है। तो एक दोलन, एक दोलन पूरा करने में लगे समय को लोलक का आवर्तकाल कहते हैं। एक दोलन, तो एक दोलन को पूरा करने में जो एक, अगर एक लोलक को पूरा करने में जितना टाइम लगता है ना, कि यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, तो ये आपको दो सेकेंड का टाइम लगता है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ठीक है। तो ये यहाँ पे करने कहने का मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक आने में, पुनः आने में जितना टाइम लगता है उसी को हम कहते हैं आवर्तकाल। तो यहाँ पे ये चीज़ें हमें समझ में आ गई। एक चीज़ लेकिन दिमाग में रखिएगा कि लोलक का जो आवर्तकाल होगा, टी जो होता है, वह वस्तु के एम से फ्री होता है, मतलब मास पे डिपेंड नहीं होता कि कितना केजी उस पर लटका हुआ है, उससे उनको आवर्तकाल को कोई मतलब नहीं है, ठीक है। समझ में आ गया बातें कि दो पॉइंट हमने यहाँ पे कहा आपको। पहला पॉइंट ये कहा कि आवर्तकाल या दोलन काल किसे कहते हैं।
एक ऑसिलेशन मतलब ऑसिलेशंस दोलन पूरा करने में जितना समय लोलक के द्वारा लिया जाता है तो उसको ही हम क्या कहते हैं, उस समय को ही हम कहते हैं आवर्तकाल या दोलन काल। इसको इंग्लिश में हम कहते हैं time period. Clear. Next point हमने कहा कि लोलक जो होता है, क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी आ जाएगा आपको कि लोलक का जो आवर्तकाल होता है टी जो होता है वो मास से फ्री होता है, मतलब ये डिपेंड नहीं करता है, मास पे कोई इसका निर्भर नहीं करता है कि इतना वजन का मास, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट कि एक पॉइंट मैंने कहा आपको टॉपिक्स में प्रत्यानयन बल क्या होता है, इंग्लिश में इसको हमने कहा रीस्टोरिंग फोर्स क्या होता है, कि ऐसे बल, ऐसे बल ध्यान से सुनेंगे, ऐसे बल जो संतुलन स्थिति में इक्विलिब्रियम पोजीशन की ओर लगते हैं, इस बल को हम प्रत्यानयन बल कहते हैं, ठीक है। चलिए सरल लोलक हम समझ गए। उसके बाद हमने आपको समझाया कि आवर्तकाल क्या होता है। यहाँ से एक फॉर्मूला है जिसको आपको समझ लेने की ज़रूरत है, ठीक है। एक फॉर्मूला है जिसको आपको समझने की ज़रूरत है कि आवर्तकाल जो होता है, आवर्तकाल L by T square equal to होता है G by four pi square, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम टी का वैल्यू निकालेंगे यहाँ पे तो टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, L four pi square by G बराबर टी स्क्वायर, और टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे स्क्वायर को हटाएंगे तो ये टू और पाई निकल जाएगा, कॉन्स्ट दो में से वो निकल जाएगा, उसके बाद बटा एल बाई जी, यही क्या होंगे, ये फॉर्मूला होंगे। तो आवर्तकाल, जिस सरल लोलक का आवर्तकाल दो सेकेंड का लगता है, सरल लोलक का दो सेकेंड का होता है, उसे सेकेंडरी लोलक या सेकेंड्स पेंडुलम कहते हैं। मतलब जिस सरल लोलक का आवर्तकाल टू सेकेंड का होता है उसे सेकेंडरी, सेकेंडरी लोलक यानी सेकेंड्स पेंडुलम कहते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चंस अगर आपको पूछा जाए, इस बेस पे क्वेश्चन भी पूछा जाता है। जैसे एक क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ, एक क्वेश्चन है कि 9.8 मीटर लंबे लोलक का आवर्तकाल क्या होगा, आवर्तकाल क्या होगा। तो टी इक्वल टू क्या होता है, two pi into root under L by G, ठीक है। यहाँ पे टू इंटू पाई की जगह पर थ्री पॉइंट वन फोर लिख सकते हैं इंटू रूट अंडर 9.8। और जी जो है यहाँ पे आपको पता है कि ये गुरुत्वीय त्वरण है और इसका वैल्यू कितना होता है, 9.8। ये त्वरण है तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। तो ये और ये कैंसिल हो गया, बचा क्या 1, तो 1 को हम निकालेंगे ही, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 6.284, जो भी हो टू एट चार दूना आठ, यानी सिक्स पॉइंट टू एट होगा और इंटू वन को वन से गुना करेंगे इतना ही होगा। यानी इस तरह से हमने देखा कि यहाँ पे जो टोटल सेकंड कितना हो जाएगा 6.3 सेकंड का टाइम पीरियड लगे, आसानी पूर्वक बना लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट एक और न्यूमेरिकल क्वेश्चन हम कर लेते हैं। ठीक है, एक और न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे हम। यहाँ पे क्वेश्चन है कि किसी स्थान पर सरल लोलक की लंबाई एक मीटर, एक मीटर है और उसके दोलन, दोलन का आवर्तकाल, आवर्तकाल 2 सेकंड है, उस स्थान का गुरुत्वीय त्वरण क्या है, त्वरण क्या हुआ। ठीक है, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे 1 मीटर का जो है वह लगा हुआ है, तो इसको एक ऑसिलेशंस पूरा करने में यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जाने में, ठीक है, तो इसके टाइम पीरियड कितना लगेगा, ये हमको जी निकालना है। यहाँ पे त्वरण जो यहाँ पे खींच रहा है, त्वरण जो काम कर रहा है गुरुत्वीय त्वरण, ये कितना काम करेगा ये हमको निकालना है। तो टी इक्वल टू हम जानते हैं एक ही फॉर्मूला है यहाँ पे, तो फॉर्मूला क्या है 2 pi into root under L by G. तो अगर जी का हमें वैल्यू निकालना है तो निकाल सकते हैं, टी का जगह पे हमको गिवन है, टी के जगह पे हमें क्या प्राप्ति है 2 second into two into equal to two pi, pi की जगह पर थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा रूट अंडर जी के जगह पर एल के जगह पर इतना और रूट अंडर जी, ठीक है, तो ये दोनों एक ने अपने साइड से कट जाएगा, बचेगा थ्री पॉइंट इतना, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा one equal to three point one four into root under one से निकल जाएगा, one by root under G होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बचेगा, जी इक्वल टू फार्मूला क्या हो जाएगा, यहाँ से जी इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो root under G equal to three point one four, square दोनों साइड कर देते हैं तो इससे स्क्वायर से आप रूट कट जाएगा, तो थ्री पॉइंट वन फोर को दो है, अगर सेकंड कितना है दो सेकंड है, सॉरी यहाँ पे दो सेकंड टाइम है तो दो दो कट गया, ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन तिया नौ, इसको स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन पॉइंट एट सिक्स मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। यही आपके वैल्यू आ जाएगा जी का वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे जो त्वरण काम करेंगे वो कितना काम करेंगे, नाइन पॉइंट एट, ठीक है। तो इस तरह से हमने जान गए, हम जान गए कि किस तरह के। अगर एक क्वेश्चन आ जाए कि यदि किसी लोलक की लंबाई चौगुनी कर दिया जाए, अगर एल को क्या कर दिया जाए, फोर एल कर दिया जाए, ठीक है, लेंथ को अगर चार गुना कर दिया जाए तो उसके आवर्तकाल क्या हो जाएंगे। तो भाई यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एल जो है वो क्या है, रूट अंडर एल है, है ना, इसके ये समानुपाती है। तो यहाँ पे एल को अगर चार गुना कर दिया जाए तो यहाँ पे फोर एल कर दिया जाए तो आवर्त काल क्या हो जाएंगे। तो ये समझ गए कि अगर ये टू निकलेगा बाहर निकल जाएगा, निकला, यहाँ पे टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, two into root under L, तो ये बट्टा में आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एल इक्वल टू दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो एल का जो वैल्यू हो जाएगा, एल का जो वैल्यू हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आपको दुगुना हो जाएगा, ठीक है। एल का जो वैल्यू होगा, एल ए का पूछ रहा है टी का, टी का पूछ रहा है, तो आवर्तकाल जो होगा क्या होगा, दुगुना हो जाएगा, ठीक ना। तो यानी अगर इसको चार गुना कर दिया जाए तो ये टी का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, दुगुना हो जाएगा। ये चीज़, ये क्वेश्चन भी बार बार रिपीट किया है तो इसलिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से, ठीक है। इस चैप्टर से आपको इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछने की कोई उम्मीद नहीं है। अगर क्वेश्चन पूछता है कि लोलक का जो आवर्तकाल होता है किस पर निर्भर करता है, तो याद रखिएगा लंबाई पे, क्योंकि लेंथ और टाइम पीरियड दोनों क्या है एक दूसरे के, तो ये याद रहेगा कि ये और ये एक दूसरे के क्या होंगे, समानुपाती, ठीक है। तो वो आपको लेंथ पे, लेंथ पे डिपेंड करेगा, समझ गए। इस टॉपिक से आपके इतने क्वेश्चन पूछने की संभावना है।